यार क्या फायदा हुआ ब्लैक एडम के पोस्ट क्रेडिट में इतना चिल्लाने का। यार डीसी की तरफ से एक ही खुशी तो आई थी कि Henry Cavill के Superman का रिटर्न हो रहा है और वो सपना भी अब चूर चूर हो गया। चलो हेनरी को एज विचर देखकर थोड़ा सह भी लेते हैं, लेकिन वहां से भी उनका टाटा बाय बाय हो चुका है। क्वेश्चन यही है कि भाई चल क्या रहा है। और James Gunn
क्या कर रहा है यार तू, मजाक है क्या?
यार पहले सोचा कि इस न्यूज़ को आराम से मंडे को नर्डी न्यूज़ में कवर किया जाएगा, लेकिन वहां मैं शायद इतने डिटेल में अपनी फीलिंग्स नहीं निकाल पाता और शायद इतने सारे डिटेल्स भी नहीं दे पाता। यार Superman ही तो होप था और उसी होप को हटा दिया गया है। चलो थोड़ा क्रोनोलॉजी समझते हैं कि Henry Cavill के Superman के साथ अभी तक क्या क्या हुआ है। तो डीसी से जैक स्नाइडर के एग्जिट के साथ ही Henry Cavill का फ्यूचर एज Superman खतरे में लगने ही लगा था। भाई जैक स्नाइडर ही वो बंदे थे जिन्होंने Henry Cavill के Superman के साथ जस्टिस किया था, बाकी सबने तो बस मजाक ही किया है। और उनके चले जाने के बाद कई सारे रिपोर्ट्स आने लगे कि यार वो लोग नहीं चाहते कि Henry Cavill Superman का रोल प्ले करें, लेकिन इसके बाद भी कोई प्रॉपर ऑफिशियल न्यूज तो थी नहीं, तो उम्मीद फिर भी थी। थोड़ा झटका तब लगा जब शज़ैम में Superman का कैमियो हुआ, बट Henry Cavill का फेस नहीं दिखाया गया। इससे भी अगेन कंट्रोवर्सीज होने लगी, कई रिपोर्ट्स आने लगे कि Henry Cavill as Superman in future नहीं दिखने वाले। फिर फैंस का होप बढ़ाया ड्वेन जॉनसन ने। उन्होंने अपने सोशल मीडिया पे ये फोटो शेयर किया, जहां से फैंस श्योर हो गए कि चलो अब तो कंफर्म है कि इनके Superman का रिटर्न होगा। इवन ब्लैक एडम की मार्केटिंग में Superman का बहुत यूज किया गया। ड्वेन जॉनसन ने इंटरव्यू में कई बार इन्हें टीज किया।
The most powerful and unstoppable force in the entire universe has been on the sidelines for too long. <laughs>
And finally movie के पोस्ट क्रेडिट में हमें रिटर्न मिला Henry Cavill के Superman का। यार ये तो मानना पड़ेगा कि ड्वेन जॉनसन ने अपना प्रॉमिस जरूर रखा और लिटरली इस कैमियो के बाद ऑफिशियली कंफर्म हो गया कि हाँ अब डीसी यूनिवर्स में Henry Cavill का रिटर्न हो रहा है। फाइनली जो फैंस चाहते थे वो होने वाला है। इवन उन्होंने खुद अपने सोशल मीडिया पे ऑफिशियली ये अनाउंस भी किया।
I wanted to make it official that I am back as Superman.
लेकिन इसके बाद से ही सब कुछ गलत होने लगा। रिसेंटली बहुत सारे रूमर्स आए, रिपोर्ट्स आए कि डीसी के अपकमिंग कई सारे प्रोजेक्ट्स कैंसिल हो रहे हैं, कई सारे एक्टर्स को रिकास्ट किया जा रहा है। इवन James Gunn ने खुद इस पे रिएक्ट किया और बोला कि जितने भी न्यूज़ हैं उनमें से कुछ सही हैं, कुछ थोड़े सही हैं और कुछ कंप्लीटली गलत हैं। इसके बाद फैंस उनसे पूछने लगे कि Henry Cavill के Superman का क्या, तो यहाँ भी जेम्स ने बिल्कुल सेफ खेलते हुए ये बोला कि डीसी के फ्यूचर के लिए Superman उनके लिए हाईएस्ट प्रायोरिटी है, पर कहीं भी उन्होंने Henry Cavill को मेंशन तक नहीं किया। एंड फाइनली 15 दिसंबर को James Gunn ने कुछ ट्वीट्स किए डीसी के फ्यूचर को लेकर, जहां Superman को लेकर ये मेंशन किया गया कि उनकी स्टोरी लाइन Superman के अर्ली लाइफ पे फोकस करेगी और यही रीजन है कि Henry Cavill Superman का रोल नहीं करेंगे। वैसे उन्होंने ये भी मेंशन किया कि हेनरी के साथ उनके मीटिंग में फ्यूचर के पॉसिबिलिटीज को भी डिस्कस किया गया है, लेकिन यार ये बच्चों को भी पता है कि किसी भी बुरे न्यूज को एक अच्छे होप के साथ एंड किया जाता है। Then James की इस अनाउंसमेंट के बाद, ट्वीट के बाद तहलका मचा ही था कि Henry Cavill ने भी ऑफिशियली अनाउंस कर दिया कि वो अब Superman के कैरेक्टर को प्ले नहीं करने वाले, जो कि यार सही में सोचो तो कितना sad पार्ट है। अब देखो मैं यहाँ किसी को अंधा हेट नहीं दूंगा, गाली नहीं दूंगा, ऑब्वियसली कोई भी क्रिएटर कुछ सोच कर ही इतना बड़ा डिसीजन लेता है, लेकिन यार Henry Cavill के Superman के लिए एज अ कैरेक्टर अफसोस होता है, क्योंकि मुझे लगता है कि किसी भी कैरेक्टर को एक प्रॉपर एंडिंग, एक प्रॉपर कंक्लूजन मिलना चाहिए। फॉर एग्जाम्पल आरडीजे अब टोनी स्टार्क का रोल प्ले नहीं करेंगे, लेकिन इसके लिए कोई केविन फाइगी को हेट नहीं देता। सिंस टोनी की स्टोरी कंप्लीट हो चुकी है, एक प्रॉपर एंडिंग हुई है, तो इससे अच्छी वाली ही फीलिंग आती है। सेम ह्यू जैकमैन के वुल्वरीन के लिए भी कोई ऐसा नहीं बोलता, क्योंकि लगता ही है कि हाँ लोगन के साथ इसकी प्रॉपर एंडिंग हो गई थी। बट Henry Cavill के Superman के स्टोरी लाइन का क्या यार, ये तो कंप्लीट भी नहीं हुई है और जैक स्नाइडर के बाद इस कैरेक्टर से बस खेला जा रहा है। वैसे इवन अब डीसी के अपकमिंग फ्यूचर के मूवीज को देख लो तो लिटरली मुझे ये समझ नहीं आ रहा कि इसके लिए एक्साइटेड हूँ या नहीं हूँ। वही बात है ना कि मान लो कि आप टोटली इन्वेस्टेड होकर एक्वामैन 2 देखते हो या शज़ैम देखते हो, बट इसके स्टोरी का, एक्टर का फ्यूचर ही खतरे में है, तो क्या फायदा देखने का। सिनेमैटिक यूनिवर्स का यही तो पॉइंट होता है, लोग जानना चाहते हैं कि ये किस डायरेक्शन में जाने वाली है, इन फ्यूचर क्या होने वाला है। लेकिन यहाँ तो बस रिबूट पे रिबूट हो रहा। मुझे याद है कि जब फॉक्स को डिज्नी ने खरीद लिया था तो एक्समैन यूनिवर्स की एक लास्ट मूवी आई थी द न्यू म्यूटेंट, और मैंने आज तक इस मूवी को इसलिए नहीं देखा कि क्या ही मतलब, इसका कोई फ्यूचर तो है नहीं। और सिंस अब सब कुछ रिबूट होने वाला है तो सेम चीज डीसी के लिए भी लग रहा है कि अपकमिंग मूवीज देखना चाहिए या नहीं। लेकिन यार फिर भी लेट्स होप कि डीसी के फ्यूचर में जो भी हो वो बेटर हो। James Gunn जनवरी में डीसी के न्यू फ्यूचर का प्लान रिवील तो करने ही वाले हैं। अभी तक उनके स्टेटमेंट से तो ऐसा ही लग रहा है कि वो स्क्रैच से इस यूनिवर्स को फिर से क्रिएट करेंगे। आप लोग के क्या फीलिंग्स है James Gunn के इस डिसीजन पे, कमेंट में जरूर बताना। मैं तो थोड़ा शॉक में हूँ और सही में लग रहा कि DCU का फुल फॉर्म Dhoka Cinematic Universe है। फिर भी उम्मीद पे दुनिया कायम है। वैसे डीसी के फ्यूचर को जनवरी में मैं फॉर श्योर डिटेल में कवर करूंगा, उसके लिए सब्सक्राइब करके जाना। और ये वीडियो अच्छी लगी तो लाइक एंड शेयर करते जाना। ब्लैक एडम का मेरा रिव्यू देखने के लिए ऊपर वाली वीडियो देखें, एंड लास्ट वीक में डीसी में क्या-क्या कैंसिल हुआ था ये जानने के लिए नीचे वाली। मैं जल्दी और नए वीडियो लेकर आऊंगा। Till then be desi be nerd.